अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे bedmi Puri और इसके साथ खाए जाने वाली ख़ास आलू की सब्ज़ी। ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनके तैयार होती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आटा को गूंद लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो कप आटा और दो कप मैदा ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर क्वांटिटी हाफ कर सकते हैं। आप यहाँ पर एक कप मैदा और एक कप आटा ले सकते हैं। और साथ ही हमने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। और यहाँ पर एक चम्मच हम अजवाइन ले लेंगे, इसे हम क्रश करके डाल लेंगे। और एक चम्मच हम कसूरी मेथी को भी क्रश करके डालेंगे। अब यहाँ हम पाँच चम्मच तेल डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर घी या बटर भी डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक कप सूजी। यहाँ पर हमने टोटल चार कप आटा ले लिया है, तो यहाँ पर एक कप सूजी डालेंगे। आप यहाँ पर अगर दो कप लेंगे तो यहाँ पर आप आधा कप सूजी डालें। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो लगा के तैयार करेंगे। तो ये अब रेडी हो चुका है। अच्छी तरह से मैंने इसे गूंद लिया है। अब इसे हम ढक कर रख देते हैं और इसके स्टफिंग की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर आधा कप उड़द का दाल ले लिए हैं। इसे हमें दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। ध्यान रहे, इस दाल को जलाना नहीं है, कलर चेंज नहीं करना है। तो दाल अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और ठंडा करके इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पर बारीक पीस लिया है, इसे दरदरा नहीं, बारीक ही पीसना है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच दरदरा कुटी हुई सौंफ डाल दिए हैं। आप यहाँ पर सौंफ पाउडर भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच हम आमचूर का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिए हमने। और ये एक चम्मच कसूरी मेथी है, इसे हम क्रश करके डाल देंगे। अब इसमें हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। यहाँ पर आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं बारीक कट करके। और आधी छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा हींग डाल देंगे और साथ ही हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरह से मिलाते जाएंगे और एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो देखिए, ये एक सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। अब इसे हम ढक के सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम सब्जी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच तेल डाल दिया है और यहाँ पर हम डालेंगे दो तेज़पत्ता और दो से तीन लौंग। और इसके बाद हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा। इसे हम थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। इसके बाद हम इसका हम पेस्ट बना लेंगे।
और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे हम मिला लेंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे और इसे भी हम मिला लेंगे। और इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच बेसन और बेसन डाल के इसे हम मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे। बेसन को जलने नहीं देना है, सिर्फ इसका कच्चापन निकलने तक इसे हमें भून लेना है। इस सब्जी का ये खास बात है कि इसमें ये बेसन जाता है। अगर आप बेसन नहीं डालना चाहते हो तो आप बेसन को स्किप कर दें।
अब इसमें हमने डाल दिया है टमाटर का पेस्ट, जिसको हमने पहले से ही पेस्ट बना के रखे थे। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच दरदरी कूटी हुई धनिया। यहाँ पर आप बारीक पाउडर भी डाल सकते हैं, और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जिस मिक्सर में हम प्यूरी बनाए थे ना टमाटर का, उसी में थोड़ा सा पानी डाल के इसमें हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हमें भून लेना है जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ देखिए अच्छी तरह से ये भून चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है। अब इसमें हम यहाँ पर देखिए हमने आधा के जी बॉयल आलू ले लिया है। इसे हम इस तरह से हाथों से क्रश करके डालेंगे। इसे हमें चाकू से कट नहीं करना है।
यहाँ पर मैंने सारे आलू को ऐड कर दिया है। अब इसे हम एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। आलू को भूनने से बहुत अच्छा टेस्ट आती है सब्जी में, तो इसे हम एक मिनट तक भून लेते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। ये जो सब्जी होती है ना, ये पतली सब्जी बनती है।
वैसे आप अपने कंसिस्टेंसी के हिसाब से सब्जी को गाढ़ी या पतली कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी, इसे हम क्रश करके डालेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे हम ढक्कन ढक के पाँच मिनट तक पका लेते हैं। तो यहाँ देखिए पाँच मिनट तक इसे हम पका लिए हैं। अब ये सब्जी रेडी हो चुका है। अब इसमें हम बारीक कटी हुई हरा धनिया डाल देंगे और गैस को फ्लेम को बंद कर देते हैं। सब्जी रेडी हो चुकी है। अब चलते हैं आटे की तरफ। तो देखिए आटा भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब एक बार और इसे मसल लेंगे। अब हम दाल को भी चेक कर लेते हैं। तो दाल को इस तरह से हम फैला लेंगे। अगर दाल आपको यहाँ पर टाइट लगे तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल के आप इसे मुलायम कर सकते हैं। अब हम लोई निकाल लेंगे। तो एक नींबू का साइज़ का हम लोई बनाएंगे, ये साइज़ का। तो इसी तरह से हम और भी लोई बना लेंगे। तो देखिए हमने इतना सारा लोई बना लिए हैं। अब हम दाल का भी छोटा-छोटा बॉल्स बना लेंगे। लोई से छोटा बॉल बनाएंगे। ये देखिए ये साइज़ का।
ताकि हमें फिलिंग भरने में आसानी हो। तो देखिए इतना हमने बना लिया है। अब एक लोई लेंगे, ऐसे चारों तरफ से इस तरह से कटोरी का शेप देंगे और इसमें हम फिलिंग को भरेंगे। तो ये देखिए इस तरह से दबा के और चारों तरफ से इस तरह से चारों पोर्शन को साथ में लेके आएंगे, इस तरह से दबा दबा के हम।
और जो एक्स्ट्रा अगर आटा निकले तो उसे हम निकाल भी सकते हैं, नहीं तो इस तरह से हम दबा देंगे और एक बॉल बनके तैयार हो गया। तो यहाँ पर हमने सारे बॉल्स बना के तैयार कर चुके हैं। अब इसे हम बेलते हैं। तो बेलने के लिए पहले हम चकले पर तेल लगाएंगे, इस तरह से फिंगर से हम फैला लेंगे ताकि दाल चारों तरफ से फैल जाए अंदर। उसके बाद हम हल्के हाथों से इसे बेलेंगे, ज़ोर से दबा के नहीं बेलना है, ये ध्यान रहे। इसे हम हल्के हाथों से ही बेलेंगे। और हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो देखिए ये साइज का, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा मोटा है। अब इसे हम, तेल गर्म हो चुका है, अब इसे हम इसमें डाल देंगे और इस तरह से हमें कलछी से दबा दबा के इसे हम पलट देना है। तब तक ये सीख रहा है तब तक हम दूसरा पूरी बेल लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने दूसरा पूरी भी बेल लिया है और ये देखिए ये भी फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसी तरह से हम बाकी सारी पूरी को हम बेल के फ्राई कर लेंगे।
यहाँ पर मैंने सारे पूरी को फ्राई कर लिया है, बहुत ही क्रिस्पी पूरी बनी है।
तो चलिए इसे हम सर्व करते हैं bedmi Puri और इसकी खास सब्जी के साथ। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।